नमस्कार स्वागत है आपका डेली डाइरी नियूज में बाहुबली 2 में कटपा ने बाहुबली को क्यो मारा का जवाब जानने के बाद अब एक और सवाल उठ रहा है कि बाहुबली का धर्म क्या है सुनने में भले ही याटपटा लगे लेकिन बाहुबली 2 का एक पोस्टर खूब देखा जा रहा है पहले तो कुछ समझ नहीं आया लेकिन फिर साफ हुआ कि बाहुबली को हिंदूओं की फिल्म घोशित करने के लिए ऐसा किया गया है फिल्म को लेकर अभी तक तेलकू सिनेमा और बॉलिवुड में जंग छिड़ी थी लेकिन अब ये जंग धर्म की लड़ाई बनती जा रही है बले ही बाहुबली 2 के डिरेक्टर S.S. राजा मौली भगवान पर विश्वास नहीं करते लेकिन उनकी फिल्म अब हिंदू धर्म और सब्यता का प्रती बना दी गई है रिपोर्ट्स के अनुसार बाहुबली के फैन शारुक सल्मान और आमिर पर भी जम कर निशाना साध रहे हैं कहा जा रहा है कि हिंदू धर्म का मजाग बनाए बिना भी फिल्में बनाई जा सकती हैं और ये सभी को बाहुबली से सीखना चाहिए वहीं अक्षे कुमार की ओमाई गॉड को भी निशाने पर लेते हुए कहा जा रहा है कि भगवान के साथ चल कर भी अच्छी फिल्म में बनाई जा सकती है सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि बाहुबली भव्य तरीके से हिंदू धर्म का प्रचार करती है दरसल माहेशमती की दोनों महिला किरदार शिवगामी और देवसेना को हिंदू औरतों का उत्तम प्रतीक माना जा रहा है